सब्सक्राइब करें मेरे चैनल आरेश्टेक राज को और प्रिस करें गंटे का बटन सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए आज हम बात करने वाले हैं रेडमी 4a के पावर पैक रिव्यू पिल्कुल पावर पैक रिव्यू इसलिए बिकॉज यह फोन यूज करते हुए एक मन्त हो चुका है मुझे और यह फोन मैंने अप्रिल के सुरुवात में लिया था थ्री और फोर्थ को तो आज डेट है सेकंड अनद पिताओं में तो एक रोक्स वन मॉन्थ हो चुका है तो सब्सक्राइब बात करेंगे इस फोन में क्या-क्या है और कैसे फोन वर्क कर रहा है उतने सारे अप्लिकेशन इंस्टॉल करने के बाद इस फोन की रैम कितनी रहती है इन सब बारह में बात करेंगे तो पहली इस similar instructions रहते हैं जो बाकी phones में रहते हैं इसमें Snapdragon, Qualcomm का Snapdragon 425 Quad Pro Processor मिलता है और 5-inch की screen मिलती है 30MP का back camera, 5MP का front camera मिल जाता है आपको pricing जो है इसकी 599 है जो की इस पे box पे लिखा हुआ है वो है 6499 तो जो आपको market में मिल रहा है इसमें on-line जो मिल रहा है Amazon पे या फिर MI के website पे तो आपको वहाँ से मिल जाएगा 599 में इसमें 6000 में इसमें 2GB कि रहे में 16GB के ROM है यह gold model है gold model आपको white के साथ आएगा फ्रंट जो होगा इसका white होगा और back जो होगा वह gold होगा ओके तो यह हो गई box की बात box में देखें तो कुछ इसमें इसमें इंस्ट्रक्शन्स रहते हैं इंस्ट्रक्शन्स हो गया है फिर से notifications कुछ होंगे कुछ इनके warranty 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 cards होंगे और receipt होगी और SIM ejector tool होगा SIM ejector tool होगा चार्जर और charging इसमें इसमें नहीं रहता है तो box की बात हटाते हैं because of course यह एक से डेर वही नहीं होगा तो इसकी बाते बंद करते हैं phone की बार में बात करते हैं कि कैसे work कर रहा है और इसके settings देखते हैं phone पर पहले आगर देखेंगे तो पीछे same branding है same camera है और अगर इसे compare करें हम लोग Redmi 3S से जो की 7000 का है तो of course यह phone deserve करता है उससे ज्यादा better कहे जाने के लिए because 1000 रुपे सस्ता आपको मिल रहा है अगर 1000 रुपे आपको आपके बच रहे हैं और same function आपको मिल रहा है same work मिल रहा है तो फिर of course आपको इसके लिए जाना चाहिए phone के lock को खोल लेते हैं इसमें मैंने रेडमी का जो launcher है उसे remove कर दिया है because मुझे वह पसंद नहीं है इसलिए मैंने उसे हटा दिया है अगर आपको पसंद हो तो आप उसे रख सकते हैं तो अगर launcher में कुछ चेंज लगे तो आप यह न समझें कि रेडमी की phone नहीं है या फिर ऐसा कैसे हो गया इसमें तो launcher जो चेंज है मैं पताब दूंगा उस launcher के बारे में कौन समय launcher यूज कर रहा हूं अगर आपको पसंद आये तो विकॉस इस launcher की कुछ features मुझे पसंद आये तो हो सकता है आपको पसंद आये तो आप उसे यूज कर सकते हैं बता दूंगों जैसे कि लोग 4G phone क्यों ले रहे हैं अफकोर्स जियो के लिए जियो की free जो सेवाएं हैं जो अभी धन दना दन चल रहा है उन सब चीजों के लिए तो इसकी में जियो लगा हुए है और 4G loyalty के option आप देख सकते हैं उपर से slide करेंगे आप इसका तो देख सकते हैं यहां पे कुछ shortcut button है इसको एक बर और slide करेंगे तो बागी के shortcut button आ जाएंगे अगर आप इन shortcut buttons को arrange करना चाहते हैं तो यहां पे sort लिखा हुए sort पे click करेंगे और यहां से आप arrange कर सकते हैं माली जाए MI drop को उपर रखना है तो MI ठीक है तो total settings की हम बात कर लेते हैं के करके कैसे settings हैं ठीक है settings में पहले देखेंगे SIM card और mobile SIM card मोबाइल में आपको दोनों SIMs के details मिल जाएंगे okay फिर mobile का आपका data हो गया VOLT enabled है data roaming हो गई फिर internet यहां पर अगर आपको default SIM सेट करना है तो internet सब्सक्राइब करना होगा internet जैसे कि जियो 4G पर है तो यह आपका default SIM है अगर आप माल लिजे कोई SIM deactivate करना चाहते हैं तो जैसे जियो 4G deactivate करना है यह default SIM है तो यह deactivate नहीं होगा VOLT enabled है अगर माल लिजे आप बाहर जाते हैं किसी अधर एस्टेट में और SIM आपका किसी अधर एस्टेट का है तो data roaming आपको on करनी परती है बहुत लोग जैसे कि जो थोड़े से बुजूर्ग है माल लिजे कि एट सेंस आपके grandfather या फिर जो बड़े लोग हैं उनके father उन लो connection जो connect होगा वो ले लेगा फिर आपको मिलता है personal hotspot, personal hotspot आप यहां से on-off कर सकते हैं अपना hotspot create कर सकते हैं यहां से दूसरों को provide करने के लिए internet अपना फिर इसमें आता है आपका more more settings में आप vpn कर सकते हैं मैं तो suggest करूंगा मैं vpn पर एक video आपको of course दूंगा कि vpn के यूज करते हैं कौन से software vpn के लिए यूज करें जो virtual private network होता है क्यों vpn के यूज करें मैं इसके मारे में आपको बात करूंगा अगर आपकी queries आप चाहत में बताएगा कि vpn के बारे में आप जाना चाहते हैं because vpn आपको जो digitalization हो रहा है moody's आपके चलते उससे बचा सकता है because या फिर कोई website जो है other countries ban कर देती है फिर Indian countries जो ban कर दी है vpn कि तुर आप उसे access कर सकते है free of cost बिना किसी के नजर में आये हुए ठीक है ब्लूटूट ठेट्रिंग यहां से Bluetooth ठेट्रिंग क्या होती है Bluetooth के थ्रूँ आप internet यूज कर सकते हैं अगर किसी Bluetooth device से connect करके डिरेक्ट चलाने चाहते हैं इस प्ले में डिस्प्ले की सेटिंग से color contrast reading mode है reading mode है कि यह ब्लूर रेज जो होता उसको filter कर देता है ताकि आपकी आँखों पर जोड़ न परे है lock screen and password है यहां पर lock screen के total setting यहां से आप कर सकते हैं एडवांस सेटिंग से इसमें इसमें lock screen honor info तो honor info में क्या होता है जैसे कि यहां पर emm डला था तो देखिए emm honor की जो info है वो यहां पर slow करते रहती है तो यही है honor info और कोई इसमें difference नहीं है next pocket mode है pocket mode में अगर आप इसे on रखते हैं तो pocket में जैसे आप phone रखेंगे तो यह proximity sensor है इसका ओपर यह देख रहा है यह detect कर लेगा कि phone जो है आपका कहीं पर रखा गया है आप यूज में नहीं है इसमें जैसे इसे cover करेंगे तो वह automatic lock हो जाएगा फिर launch camera आता है कि double अगर मालेजे की एक shortcut है volume down button को twice करेंगे तो launch camera हो जाएगा advanced settings यहाँ पर कुछ फिर से notifications bars के लिए setting है home screen इस्पेस second space क्या होता है मालेजे एक space यह हो गया इक space आपका यह हो गया इस पर सारे applications है similar एक ऐसा ही space आप create कर सकते हैं अपने private use करने के लिए कुछ चीज आप छुपा के रखना चाहते हैं या फिर तो उसे आप यूज कर सकते हैं next होगे आपका battery battery की total detailing इसमें आपको मिल जाएगी light mode क्या है सारे आपके जो main जैसे सारे notifications है यह सारे लगवग बंद हो जाएंगा light mode में simply कुछ सिर्फ कुछी application से it means सिर्फ calling feature और messaging feature यह बच जाएंगे तो इससे आपके phone की battery बचाने के लिए इस mode को दिये गया है कुछ लोग यूज करते हैं कुछ लोग यूज करते हैं कुछ लोग यूज करते हैं additional setting में date and time language input reason आपका child mode यहां से आप कुछ लॉग कर सकते हैं quick ball क्या है quick ball जैसे आप on करेंगे ball type का यहां पर आ जाएगा यहां से कुछ short cuts create हो जाएंगे तो आप इसे यूज कर सकते हैं quick ball notification light हो गई headphone and audio effects आप यहां से सेट कर सकते हैं one handed mode one handed mode अगर आपका on है तो आप direct इस phone से एक handed mode में जैसे कि आप इमाली जी यहां तक आपका अगर hand छोटा है तो आप यहां तक जाने में दिक्कत हो रहा one handed mode जैसे on करेंगे जैसे यहां पर देखिए जैसे आप slide करेंगे मैं आपको दिखाता हूं center से अगर right side जाएंगे तो राइट side के लिए one hand mode कहेगा enter one hand mode ओके अब उसके बाद आप देखिए जैसे कि 4.5 पर था तो यहां पर इंटर कर गया तो close जैसे कि close करना है आप इसको तो darkened area पर क्लिक करेंगे तो यह close हो जाएगा one hand mode अगर left side में आपको चाहिए one hand mode तो आप इधर क्लिक कर देंगे पर फास्ट स्लाइट करना होता है तो automatic कि आपको सो कर देगा one hand mode में इंटर कर लिए जैसे कि इधर से इधर करते हैं तो one hand mode में इससे फास्ट स्लाइट करना पड़ता है देखें इंटर one hand mode तो प्रॉब्लमेटिक है जैसे कि अब अफकोर्स यह नहीं कहूंगा कि इस फोन की प्रॉब्लम बेलकुल नहीं है कि इस स्पीड आपकी कित्ती है इस पे आपको थोरा सा फास्ट स्लाइट करेंगे तो one hand mode में इंटर कर जाएंगे सिंप्ली one hand mode छोटा हो गया सारे functions आपके इतने छोटे स्क्रीन पे चार सारे चार जो स्क्रीन है इस पे यहां से आप सेटिंग भी कर सकते हैं कि कितने की आपको चाहिए तो settings में भी जा सकते हैं तो यह one hand mode था फिर जैसे इसका मैं एडिशनल सेटिंग में आप जाएंगे तो इसमें देख सकते हैं कि यहां पर developer option मेंने on रखा है तो developer option अगर चाहे तो आप on off जो चाहें वो कर सकते हैं यहां से होता क्या है कि कुछ settings एक्स्ट्रा जो हैं जो कि generally लोग यूज नहीं करते हैं बट अगर जो ज्यादा लोग जैसे advanced कुछ techy यह लोग हैं तो वो लोग इसे यूज करते हैं developer mode हो गया इक्स्ट्रा इसमें develop करना या फिर कुछ ऐसे settings जो कि so नहीं होता है तो developer mode off भी कर सकते हैं यहां से on करने के लिए क्या करना होता है जैसे मालिज आपके developer mode on नहीं है आप simply जाइए नीचे about phone में और यहां पर MIUI version लिखा है इस पर click किजे यहां पर देखिए no need you are already a developer no need you are already a developer लिखा रहा है means आप already developed है आपको फिर से इस पर click करने की ज़रूबत नहीं है तो इस पर 6-7 बर आप click करेंगे तो आपका developer okay तो यह internal अगर we said about phone में देखें तो इसे जो 6.01 पर चलता है यह marshmallow पर 2GB की RAM है और इसकी RAM free की जो हम लोग बात करने वाले थे जिस चीज की उस बारे में आप बात करते हैं तो माली जो बहुत सारे applications मैंने already खोले हुए हैं कुछ applications और खोल देते हैं रहते हैं फिर कितनी जो इसमें RAM बसती है तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस total 10 applications खुले हुए हैं फिर भी जो 2GB में से 411 MB बची हुए है it means 2GB में generally तो आपको जो नए handset आप reboot करेंगे बूट करेंगे तो उसमें 1GB के प्रॉक्स 0.9GB जो RAM होती है वो आपकी खाली रहती है अगर सारे को close कर देते हैं तो 669 it means 700 के प्रॉक्स जो है 665 669 के प्रॉक्स मेरा RAM जो है वो free है बट इसके चलते अगर आप सुंच रहे हैं इतना कम RAM पैसे operate होगा तो कोई दिक्कत नहीं आती है वो RAM management ही ऐसी की जाती है कि अगर कम RAM है तो उसी तरह यूज करेगा अगर आपका 3GB का phone होता तो आपको lag feel होता बात करते हैं इस launcher की जो मैंने install कर रखा है इस launcher पे देखे तो simple इस launcher का फाइदा क्या है कि आप direct यहां से अपने home screen से एक बड़ नीचे slide करें तो यहां पर option आजाता है और जो application आपको खोलना है मालीजे MX player एम क्लिक करेंगे तो MX player pro ओके यह option आगया मालीजे आपको खोलना है chrome c click करेंगे उपर chrome आ गया तो direct आप यहां से shortcut की तोर पर ऐसे यूज़ कर सकते हैं या फिर applications आपको देखना है तो ड्हों में नीचे से जरूर नहीं है कि आप नीचे से GIG search इसे ही क्लिक कर दें तो Google उसे search करने लगेगा Gender inequality index तो यह इस जो launcher है इसका profit एक तरह से कह सकते हैं एक profit है या फिर time अगर managing के कुछ लोग को पसंद आता है कुछ लोग को नहीं आता है अगर कुछ लोग पुराने पे addict हो चुके हैं तो यह पसंद नहीं आएगा तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करें क्योंकि ऐसे take news आपके पास आते रहेंगे और यह बिल्कुल free of cost है अगर आपके मन में कोई doubt है कोई question पूछना है या फिर किसी setting के बारे में पूछना है तो आप उस बारे में नीचे comment section में अपना जो भी question है query है उसको लिख सकते हैं और पूछ सकते हैं तब तक के लिए take care bye bye good night